Hello, my name is Shitiz Srivastava and this is my video vlog. So आज इस वीडियो व्लॉग में मैं एक भाई साहब हैं, उनका सवाल का जवाब देना चाहता हूं, जिन्होंने मैसेज भी किया है कमेंट सेक्शन में और व्हाट्सएप पे भी मुझे मैसेज किया था। वो पूछना चाह रहे थे कि क्या 1 crore में film बन सकती है? आ, पिक्चर तो भाई दस हज़ार रुपये में बन सकती है और पिक्चर दस हज़ार crore में बन सकती है। जितना पैसा आप लगाना चाहो पिक्चर में आ, उतने पिक्चर बन सकती है। ज़्यादा पैसा लगाओगे पिक्चर और रिफाइंड और अच्छी बनेगी। आ, कम पैसा लगाओगे तो पिक्चर उतनी अच्छी नहीं बन पाएगी। जाहिर सी बात है, वो साउंड क्वालिटी, वो वीडियो क्वालिटी, वो पोस्ट क्वालिटी, वो स्टोरी क्वालिटी, वो एक्टिंग क्वालिटी नहीं आ पाएगी। ऑफकोर्स सी बात है, जो बहुत अच्छे एक्टर्स हैं वो अच्छा खासा पैसा चार्ज करते हैं, सो <clears throat> उनको लेना भी मुश्किल है। खैर वो सेकेंडरी है। पर क्या 1 crore में film बन सकती है? तो उसका जवाब है कि हाँ बन सकती है, पर 1 crore में पूरी film नहीं बनती है। जैसा कि मैंने बजट एक वीडियो में बताया है, तो अगर आपके पास 1 crore रुपए हैं जिससे आप पिक्चर बनाना चाहते हो, तो आपको 1 crore में film नहीं बनानी है, क्योंकि आपको मार्केटिंग के बारे में भी सोचना है और पोस्ट के बारे में सोचना है। तो जब हम filmmaking की बात करते हैं तो मोस्टली हम लोग शूटिंग की बात करते हैं कि शूटिंग कितने में होगी बेसिकली, और उसमें हम पोस्ट जोड़ना भूल जाते हैं, क्योंकि पैसा जो है वो शूटिंग में कम खर्च होता है, पोस्ट में ज़्यादा खर्च होता है। मेरी पहली film में हमने 2-3 लाख रुपए में पहली film शूट कर ली थी, बट पोस्ट में 20 लाख रुपए लग गया था। तो अब कितना अमाउंट लगा था मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, पर 20 के आसपास गया था उसमें। सो, कहने का मतलब ये है कि पोस्ट में ज़्यादा पैसा खर्च होता है। और जो प्रोड्यूसर था वो हम लोग से नाराज़ भी इस बात पे हुआ कि इवन हमको खुद आइडिया नहीं था तो हम उसको क्या बताते, तो वो हमसे कहता था कि शूट तो तुमने इतने कम पैसों में कर लिया और पोस्ट में तुम्हें इतना पैसा लग रहा है कि हर रोज़ तुम लोग पैसा मांगने जाते हो कि इतना चाहिए उतना चाहिए। सो, वो चीज़ें जो हैं वो आदमी ध्यान नहीं देता है। अब मार्केटिंग करोगे, मार्केटिंग में कैसे करोगे तुम और डिस्ट्रीब्यूट कैसे करोगे पिक्चर? तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो यही समझने वाली है कि आपने film बना ली, बहुत बढ़िया काम किया, पर <laughs> अब उस film को बेचोगे कैसे? दुनिया का सबसे डिफिकल्ट काम तो मार्केटिंग एडवर्टाइजिंग है, जिसको सारे एमबीए स्कूल्स में, कॉलेजेस में पढ़ाया जा रहा है। और सबसे ज़्यादा मांग इस चीज़ की है। मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव ही तो हर जगह घूम रहे हैं। एडवर्टाइजिंग इतना बड़ा इंडस्ट्री हो होता जा रहा है, बिलियंस ऑफ बिलियंस डॉलर्स का इंडस्ट्री है एडवर्टाइजिंग। why? Facebook advertising पे चलता है, Twitter एडवर्टाइजिंग पे चलता है, पूरा सोशल मीडिया, पूरा इंटरनेट एडवर्टाइजिंग पे चलता है। आप समझ रहे हो कितना बड़ा फील्ड है और कितना डिफिकल्ट फील्ड है, कितना आगे बढ़ चुका है, कितना टेक्निकल है वो। सो, आपने कंटेंट बना लिया, आपने प्रोडक्ट बना लिया, पर अब उस प्रोडक्ट को बेचोगे कैसे? मुश्किल काम ये है। film बनाना मुश्किल काम नहीं है। ज़्यादातर लोग जो film बनाना चाहते हैं वो अगर चाहें तो पिक्चर बना ले, पर जो थॉट उनको रोकता है वो यही रोकता है कि उस पिक्चर का मैं करूँगा क्या, कहाँ बेचूंगा, क्या करूँगा, उससे पैसे कैसे रिकवर होंगे। और हर किसी के दिमाग में आजकल यही चलता है कि अगर पैसे मैंने लगाए हैं तो वो रिकवर होने चाहिए, क्योंकि हर किसी के लिए filmmaking एक बिजनेस है। भले ही आप उसे कितना आर्ट समझने की कोशिश करें, पर जब कोई film बना लेता है ना तो उसके बाद उसको उसके पैसे चाहिए होते हैं। ये सच्चाई है। और मैं बहुत सारे ऐसे इंडिपेंडेंट film मेकर से मिला हूँ जो बड़ी बड़ी बातें करते थे कि आ, मैं पैसों के लिए film नहीं बनाता, मैं इसलिए film बनाता हूँ, मुझे film बनानी है, ये है वो है। पहली बात तो ऐसे लोगों को फंडर नहीं मिलते, और जब फंडर मिल भी जाते हैं मान लो, तो जब पिक्चर रिलीज़ होने की बात आती है तो यही बात निकल के आती है कि अब उस पिक्चर को बेचें कैसे। और फिर वो डायरेक्टर जो इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर का डायरेक्टर है, जब उसकी पिक्चर बिकती है तो वही सबसे ज़्यादा कूदता है कि मुझे पैसे चाहिए।
और मैं ऐसे एक बंदे को मिला भी था अभी रिसेंटली जिसने कोई film बनाई थी डेढ़ घंटे की, एंड ही वॉज लाइक कि मैंने अपने film स्कूल में ही वो film बना ली थी और मैंने इस film को अपनी शौक के लिए बनाया था, ये बनाया था, वो बनाया था। And then he was asking me कि मतलब वो film स्कूल का बंदा था तो मतलब कि मैं film अपनी इच्छाओं के लिए बनाता हूँ, तारकोस्की के लिए बनाता हूँ, ये बनाता हूँ, वो बनाता हूँ, पचास film मेकर्स के नाम ले लिए। उसके बाद मुझसे कहता है Shitiz भाई film बिकवा दो। कैन यू इमेजिन, मतलब film बिकवा दो, घूम फिर के चाहिए उसको पैसा ही, बट वो क्या है कि वो एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है कि film उसने पैसों के लिए बनाई है या पैसों से उसे प्यार है। यही प्रॉब्लम है हमारी थिंकिंग का, जो हमारी Indian थिंकिंग है उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है। और ये सोच हमें बर्बाद कर रही है। जो अमेरिका जिसकी वजह से आगे है ना, जिसकी वजह से आज लोग मोदी जी को गाली देते हैं कि अरे वो अंबानी अडानी और टाटा को एयर टाटा को एयरलाइन बेच दिया, अंबानी अडानी को प्रमोट कर रहा है। भैया जॉब तो ये लोग क्रिएट कर रहे हैं, आप समझते नहीं हो ये सब चीज़ें। मतलब ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो ऊपर के बैठे लोग रिसर्च करके चीज़ें करते हैं, रैंडमली कुछ नहीं होता गवर्नमेंट में। तो बेसिकली क्या है कि अमेरिका ने कैपिटलिस्ट इकोनॉमी है जहाँ पे दुनिया भर के बिलियनर्स मिलियनर्स कहाँ हैं, यूएस में है। Walmart, Apple, Amazon, Facebook, Twitter, कितने लोग हायर किए इन्होंने। और ये कौन है? ये प्राइवेट लोग हैं, गवर्नमेंट कंपनीज नहीं हैं। india में अनएम्प्लॉयमेंट इसलिए ज़्यादा है क्योंकि यही प्रॉब्लम है। हम लोग जॉब क्रिएट कैसे करें, गवर्नमेंट कैसे सबको पैसा देगी, कैसे इतने सारे एवेन्यूज़ क्रिएट करेगी? भाई टैक्स का ही तो पैसा है जो उनके पास आ रहा है, अगर वो सब इन्हीं में वापस बांट देगी तो देश कैसे चलेगा? सो, आपको जनरेट करना पड़ता है पैसा। तो पैसा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये समझना बहुत ज़रूरी चीज़ है। और ये film मेकर समझते नहीं है, वो समझते हैं पर वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं, तो वो एक दुविधा में रहते हैं। तो सोचो आप अपने आप को ही कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हो कि आप पैसा कमाना चाहते हो और आप film बनाना चाहते हो और आप एक्सेप्ट नहीं करते हो, पर जब film बन जाती है तो आपको पैसा रिकवरी चाहिए होती है। सो, पहली चीज़ तो ये समझ लो कि 1 crore की film में रिकवरी होना बहुत मुश्किल काम है, जो कि आपको बड़ा स्टार नहीं मिलेगा। और कोई भी इंडस्ट्री जो होती है वो ब्रांड्स पे चलती है, जो चीज़ बिकती है वो चलती है, उसी का पैसा मिलता है। आपकी film में अगर कोई स्टार नहीं है तो आपकी film जाहिर सी बात है बिकेगी नहीं, अगर बिकेगी नहीं तो पैसा नहीं आएगा। आप उसे किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म को दे सकते हो जो ये बोल सकता है कि एक काम करते हैं, मैं तुम्हारा शो जो है या तुम्हारी film जो है मैं अपने चैनल पर डाल देता हूँ, अगर वहाँ पर व्यूज़ आते हैं उसकी वजह से ऐड से पैसा रिकवर होता है तो वो उसमें से एक परसेंटेज मैं तुमको दे दूंगा। जैसे मनी हाइस्ट है, मनी हाइस्ट इस वक्त नेटफ्लिक्स का one of the biggest shows माना जाता है। नेटफ्लिक्स कैसा मानते हैं कि नेटफ्लिक्स ने बहुत पैसा कमाया उस शो से। अभी स्क्विड करके कोई सीरियल है जो चल रहा है जो मुझे देखना है, कोरियन शो है, बट उससे पहले यही शो था ना मनी हाइस्ट इतना बड़ा, पर वो फ्लॉप हो गया था। वो स्पेनिश शो फ्लॉप हो गया था, साल दो साल वो पड़ा रहा। उसके बाद नेटफ्लिक्स ने उसे एक्वायर किया और उसको अपने प्लेटफॉर्म पे डाल दिया और उसके बाद वो ह्यूज ह्यूज हिट बन गया। सारे बंदे जो उसमें काम कर रहे थे सब सेलिब्रिटीज़ हो गए और उसके बाद 5 सीजन बने उसके और अभी भी आगे बनी रहे होंगे या जो भी चल रहा होगा।
The thing is you have to understand that 1 crore में अगर आप film बनाना चाहते हो then you have to be then you have to understand the model of TVFs कि टीवीएफ किस तरह ऑपरेट करता है, किस तरह आप किस तरह की फिल्में बनाओ ताकि मैक्सिमम लोग उसको देख सकें। अब इस पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि टीवीएफ के कंटेंट इतना अच्छा क्यों होता है, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। बट uh, अगर आप 1 crore में film बनाना चाहते हो, trust me, nothing is going to happen until unless your concept is great. Now that is where I can not help you, because that is something that you have to search for yourself, work on yourself, read more books, try to understand more cinema, screenplay writing. जब आप वो कर लोगे तब आपका कॉन्सेप्ट अगर अच्छा है तो वो चल सकता है, and that is just a fluke. पर ये मत सोचना कि 1 crore रुपये बना दिया तो उससे पैसा रिकवर हो जाएगा। और 1 crore क्या अगर आपके पास मैटर है, पैसा है, तो आप 40-50 लाख में ही film बना सकते हो, जो कि 10 से 20 लाख आपका पोस्ट में चला जाएगा और बाकी 30 लाख आपको मार्केटिंग के लिए रखना पड़ेगा। अगर आप मार्केट नहीं करोगे पिक्चर आपकी सेल ही नहीं होगी। और ऐसा इंडस्ट्री में है कि अगर आपकी film, और ये मैंने सुना था उस टाइम पे, मुझे नहीं पता इसमें कितनी सच्चाई है, पर जहाँ तक है सच ही है, क्योंकि कई लोग मुझे बता चुके हैं, अगर आपने एक film बनाई है और वो कहीं रिलीज़ नहीं हुई तो उसकी कीमत बहुत कम होती है। पर अगर आपने एक film बनाई और उसे थिएटर में रिलीज़ कर दिया, भले ही वो एक दिन के लिए रिलीज़ हुई हो, उसकी कीमत बहुत बढ़ जाती है। और जब कोई चैनल कोई खरीदता है तो वो पूछता है कि क्या आपकी film रिलीज़ हुई थी, और अगर आप कह देते हो कि हाँ रिलीज़ हुई थी, तो उसके बाद आपकी film लिटरली 5-10 टाइम्स ज़्यादा रेट हो जाता है उस पिक्चर का। तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पर हॉल में रिलीज़ करना भी आसान काम नहीं है, बहुत मुश्किल काम है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सेंसर कराना पड़ता है, वो कराना पड़ता है, बहुत सारी चीज़ें, मतलब डॉक्यूमेंटेशन कराने पड़ते हैं, तब जाके आपकी film रिलीज़ होती है, क्योंकि उसके लिए पैसा बचाना होता है। जो जो हिडन कॉस्ट हैं वो 1 crore रुपए में चली जाएंगी, वो पता ही नहीं चलेगा। तो मोस्टली जो 1 crore की फिल्में mumbai में बनती हैं वो 1 से 1.5 crore 2 crore पहुंच जाती हैं अपने आप, और फाइनेंसर को पैसा लाना पड़ता है, क्योंकि अगर उसने 1 crore रुपये घुसा दिया तो फिर 1 crore रुपये और लगाना ही पड़ेगा अगर पिक्चर का बजट जा रहा है तो। अगर आपने 1 crore में film बना दी तो कुछ नहीं होगा, क्योंकि आप उसको बेच नहीं पाओगे और पोस्ट नहीं करा पाओगे। तो जो शूटिंग है उसका बजट आपको लिटरली आधा रखना पड़ेगा, ताकि बाकी पैसों से आप पोस्ट करा सको और मार्केटिंग करा सको। और पोस्ट का पैसा भी अच्छा रखना पड़ता है, क्योंकि पोस्ट अगर अच्छा नहीं है, पोस्ट ही तो वो जगह है जहाँ पे लड़की को दुल्हन बनाया जाता है। अगर आप पिक्चर कैसे भी शूट कर लो, कैसे भी, पर अगर आपका एडिटर बेकार है, अगर आपका साउंड डिज़ाइनर बेकार है, और आपका डीआई बेकार है, कलर करेक्शन बेकार है, तो कितनी अच्छा शूट किया हो आपने, आपकी पिक्चर बहुत अच्छी नहीं लगेगी। और विजुअल ही तो अच्छी चीज़ होनी चाहिए और आपका साउंड अच्छा होना चाहिए, तभी तो लोग उसको देखेंगे, वरना लोग उसको नहीं देखेंगे। तो ये मेरा सजेशन है आपको कि अगर आप 1 crore रुपये आपके पास हैं तो आप ऐसा कंटेंट बनाओ जो बहुत अच्छा हो, उस पर करीब 1 साल तक वर्क करो। जैसे कोर्ट पिक्चर आई थी, हालांकि वो महंगी पिक्चर थी, 3-4 crore में बनाई थी उन्होंने, पर विवेक गोम्बर जो उसके प्रोड्यूसर हैं वो बहुत बड़े लॉयर हैं, उनके पास काफ़ी पैसा है, तो वो कर सकते थे वो सारी चीज़ें, आप नहीं कर सकते। तो just work on the concept. If your story is great and connects with the audience, then there are chances that you will recover your money and you will make a great film. तो 1 crore क्या, फिर तो आप 50 लाख में film बना सकते हो, ठीक है, तब कोई टेंशन नहीं होगी। और ऐसे भी चांसेस हैं कि अगर आपने अपना सारा पैसा, मतलब मार्केटिंग के लिए कोई पैसा रखा ही नहीं, अगर आपने पिक्चर ही बहुत अच्छी बना दी और आपने किसी एग्जीक्यूटिव को दिखाई किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म में, तो वो भी चांसेस है कि उसको वो अच्छी लगे और उसमें वो कुछ देख ले कि यार ये इसके अंदर कुछ है कि ये चल जाएगा।
And maybe they will put their on their OTT platform और they give the money for releasing, so आपकी film तब भी चल सकती है। तो it's a fluke game, all you need is faith and confidence and self belief कि आप जो कंटेंट बनाने जा रहे हो बहुत अच्छा है। जब तक आप श्योरिटी नहीं है इस चीज़ की आप जो कंटेंट बनाने जा रहे हो बहुत अच्छा है, तब तक हाथ पैर मत हिलाना। हाथ पैर तभी हिलाना जब आपको लगे कि आप बहुत अच्छा कंटेंट बनाने जा रहे हो। तो 1 crore में इस तरह से film बनाई जाती है। बजटिंग अगर कर लोगे तो बहुत ईजी हो जाएगा कि 1 crore में film कैसे बनती है। उसके लिए किसी भी mumbai के अच्छे प्रोडक्शन वाले को आप 3 से 5 हज़ार रुपये दोगे तो वो आपको एक बजट बना के दे देगा आपकी film का। पर उसके पहले आपको स्क्रिप्ट लिखवाना ज़रूरी है। स्क्रिप्ट प्रोडक्शन वाला पड़ता है, उसके बेसिस पे वो लोकेशन, एक्टर्स और कितना खर्चा कहाँ कहाँ पे हो सकता है, किस किस लोकेशन में इंटीरियर है, एक्सटीरियर है, कितनी लाइट आएगी, कितने इनका शेड्यूल रहेगा, वो सब देखेगा। उसके हिसाब से वो एक बजट बना के देगा आपको। उस बजट से आपको पता चलेगा कि आपकी film कितने में बनेगी। क्योंकि कई बार हम लोग मन के अंदर कुछ भी सोच लेते हैं मोटे मोटे तौर पर, पर जब डिटेल में जाते हैं तो सच्चाई कुछ और निकलती है। So this was my vlog for today. I hope कि it helped you. अगर उसने हेल्प करी है तो प्लीज़ मुझे बताइए and we will talk about it more in the future if you want to. Okay, bye bye.